साल 2024 में रक्षाबंधन वाले दिन अगर भद्रा लगे हुए हैं तो फिर राखी बांधने का शुभ मुहूर्त कितने बजे से कितने बजे तक है? भद्रा अशुभ क्यों मानी जाती है? राखी बांधने के पीछे क्या पौराणिक कथा है? आपने अगर हमारे इस YouTube channel को subscribe नहीं किया है तो अवश्य ही subscribe कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से प्राप्त हो सके। दर्शकों, 19 अगस्त 2024 वार सोमवार को पूर्णिमा तिथि प्रातः तीन बजकर चार मिनट से प्रारंभ हो जाएगी, जो कि रात्रि ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगी। वहीं भद्रा भी 19 अगस्त 2024 सोमवार को प्रातः तीन बजकर चार मिनट से प्रारंभ होकर दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट तक रहेंगे। भद्रा के समय राखी बांधना निषेध बताया गया है। एक पौराणिक कथा के अनुसार शूर्पणखा ने अपने भाई रावण के हाथ की कलाई पर भद्रा के समय राखी बांधी तो रावण का सर्वनाश हो गया। भद्रा कौन है, क्यों अशुभ मानी जाती है? यह सूर्य और छाया की पुत्री है, शनि की बहन है। जिस तरह से शनि क्रोधी है, इस तरह से भद्रा के मुख से आग निकलती है, तीन पैर वाली है और गधे का मुख है। इसका जन्म राक्षसों का संहार करने के लिए हुआ था, लेकिन ये देवताओं को परेशान करने लग गई। इस उदंडता को देखकर ब्रह्मा जी ने श्राप दिया कि जो भद्रा के समय शुभ कार्य करेगा वह फलित नहीं होगा, अशुभ माना जाएगा। इसीलिए होलिका दहन और रक्षाबंधन जैसे त्यौहार को भद्रा के समय नहीं मनाया जाता है। राखी बांधने का शुभ मुहूर्त 19 अगस्त 2024 बार सोमवार को दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से लेकर रात्रि नौ बजकर आठ मिनट तक है। दर्शकों, राखी बांधने की प्रथा कब से प्रारंभ हुई? राजा बलि को दान करते हुए बड़ा घमंड हो गया। भगवान विष्णु ने वामन रूप में अवतार लेकर राजा बलि की परीक्षा ली। उनसे तीन पग भूमि मांगी। पहले पग में राजा बलि से आकाश और पाताल को नाप लिया, दूसरे पग में पृथ्वी लोक को नाप लिया, तीसरे पग की जब जरूरत हुई तो बलि ने अपने सिर पर उनके पैर रख दिए। इस भक्ति को देखकर भगवान विष्णु प्रसन्न हो गए। उन्होंने कहा, भक्त वरदान मांगिए। राजा बलि ने कहा, प्रभु आप बस मेरे सामने द्वारपाल बनकर रहें। जब इस बात के बारे में मालूम हुआ तो माँ लक्ष्मी भेष बदलकर बलि के पास गई और उनको भाई बनाकर उनके हाथ की कलाई पर राखी बांधी। राखी बांधने के बदले में उन्होंने अपने पति को मांग लिया। उस दिन से यह रक्षाबंधन का त्यौहार शुरू हुआ। राधे राधे।